हेलो फ्रेंज एक बफिस से आप सबको बहुत वेलकम है माई होबीस वर्ल में तो फ्रेंज्ञ रवीना के होबीस वर्ल में देखी हम आज ये ब्यूटिफल सा जालर वाला डॉर्मिट बनाने वाले हैं इसे देखी मिने दो कलर काॉल गामिनेशन और देखी कितना सुंद लग प्रोजिमिंग हो सकती है लेकिन सिर्फ इसलिए क्योंकि मैं यहां पर हर एक स्टेप को बहुत ही क्लियरली और अच्छे से एक्सप्रेंट करने के कोशिश करूंगी तो वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को ज़रूर लाइक करेगा चैनल पर यह तो सब्सक्राइब कर ल है तो आप उसे कमेंड करके मुझसे पूछ सकते हैं आपके कमेंड का रिप्लाइ में ज़रूर करूंगी तो आज कई जो डॉर्मेट का डिजाइन है उसे बनाना स्ट करने से पहले आप लोगों से मेरा एक सवाल है इस डॉर्मेट को अब ध्यान से देखिए क्या आप बता कि दोनों से लोगों को एक साथ सील देते तो जो डॉर्मेट का लूख है वहाँ पर डबल रो की वज़र से अच्छा नहीं आता है और जो जॉइंट दिखाई देता है वह अच्छा नहीं लगता है तो इसके लिए मैं आपको एक सिंपल सी टिक बताऊंगी तो उसे भी और फंदे डालने का जो तरीका है वह बहुत ही आसान है मैंने अपनी एक वीडियो में बताया है आप उसे आई बटन में जाके देख सकते हैं आपके स्क्रीन पर उपर एक टाइटल डिखाई दे रहा होगा उस पर आप क्लिक करेंगे तो वीडियो ओपन हो जाएगी तो जाले है और फंदे आपको उसी कलर से डालने है जिस कलर से आपको यह बाहर का बैग्राउंड रखना है यह दिखिए यह जो दागा दिखाई दे रहे है यह बॉर्डर की साइड है और यह संटर की साइड है तो देखिए इस तरह से हम सिंपली यहां पर फंदो को दूंडर के रिखनें, पांच चल पक्टास के ऊसे डिय के लिड़ेंगे बूर्डर के कि रिखना है यहां पर हम बाहर के लिए तीन पड़्यान के लिए ले न फीर टाथ 11 फंदे बूढंते हुए जाना है ए जो आख् forward 16 फंदे बुढहागि के बाद अव यहां से उन्दर की कली है उसे हम बनाना स्टार्ट करें यहां से देखिए हमें इन सभी जाएंगे ताकि बैक साइड से जो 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 की फिनिशिंग है अच्छी है यहाँ से उल्टा उल्टा बून लेना है बस तो यह देखिए यहाँ पर मैंने यलो कलर के सभी फंदों को बूल लिया है अब यहाँ पर देखिए हमारी यलो कलर के टोटल देखिए 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28 28 फंदे हमने यहाँ से बूल हैं आप इसके बात देखिए यहाँ पर हम्हारे 11 फंद चर्व को 2 में से 11 फंद चर्च को रखा हैं देखिएखे हम chosen इस पॉइंग चर्व हूं अब यहाँ से पाइग पर है इस और उसके बाद जो 8 फंदे हैं उसमें हम जालर बनाएंगे तो देखिए जालर पर भी मैंने एक separate वीडियो बनाई हुई है अगर आपको जालर बनाने में कोई प्रॉब्लम आती है तो आप उस वीडियो को देख सकते हैं आप उसे i button पर क्लिक करके देख सकते हैं तो होती है उर फंदा बढ़ाना होता है तो उसे बूरने के लिए यह हम पिछे घया है से अगे लरेखे आपनी तरफ और यहां पर पर इस तरह से देखे यह जालर बना रहें तो जो सिरूजके बढ़ना रहे है तो कि यहां पर यहां पर के लिए पिर से हम इसे अपनी तरफ से लेके आएंगे तो किसी थार का कंफुजन नहीं रखना है मन में इसी तरह से बस बनाना है बहुत ही सिंपल है आप बनाएंगे तो बनते बनते आपको अच्छी से समझा जाएगा तो देखिए यहां पर में छे फंदों को इस तरह से उ यहां पर यहां पर इस प्लौरी के हम यहां बना रहें के हम्ने यहां दो फिलता हैं 24 कि एकप रगय करते हमें यहां नीजिर उल ज clock क्रण निकाध्य तरफ एगे फंद देख दो हैंगे यहांनिंगे हांपर यहां से लिजर पर यहां पर हम्नों पर पुने हमारे 20 क देखे शुरू में हमने यहां पर तीन फंदे ब्याग्राउंड के छोड़े थे अब बुनते वे जाएंगे तो यह यह लो के छोड़ दिये अब यहीं से अम सलाई को पलट लेंगे दागे को आगे ले लेंगे और यहां पर इस सलाई का पहला फंदा बिना बुने ही उतार ल ह देखे पहले हमारे पासदे थे ब्यांग्राउंड में अब यहां पर चार फंदग को इस तरह से इल्टा बुननेों के अब दीखिए तो आपकूत देखें कि अगया पर पर जागे को लेकर जाएंगे तो यहाँ पर जाली पढ जाएगी और एक फंदा बढ़ जाएगी तो यह दिखिए यह रो हमने कमपीट कर लिए फिर से बॉर्डर की साइड आ गए हैं अब यहाँ पर फिर से पहला फंदा बिना बुने उतार लेंगे धागे को आगे ले आएंगे और यहाँ पर इस तरह से जालर के फंदों को और डियाग्राउं के फंदों को उल्टा-उल् बुनें इन पर पिरसे एक फंदा में यहाँ पिरसे से बुर्डर के बंकी को यहाँ छोड़ देंगे जब ब्राइय से हम आप निदि रखा नहीं में जाए था पिसल्य सथा बहुत प्राइवां कि पर यहाँ को आप सिर्ज shifts बुनने के बाद इसे हम पीछे कर देंगे और यहां पर पिंग धागे को क्लॉस करते हुए आगे लिख आएंगे अब यहां पर देखिए बैग्रोंड में हमारे टोटल पांस फंदे हो जुगे है तो पांस फंदे को देखिए इस तरह से हम पिंग कलर से उल्टा उल्टा फंदे होगे इस तरह से सीधा बुनकर करेंगे हम दाएक को आगे लेयांगे और इन चे तरह से उल्टा बुनेंगे तो इक एक फंद भी जाल्ग में बढ़ाते जाना है तो यहां पर देखिए आट फंदों से जाल्र को स्टार्ट किया है यहां ठोटल हमारे 14 फंदे होंग अब देखिए फिर से हम अपने बॉर्ड की साइड आ गए है और यहां पर पहला फंद है इसन बीना बुन ही उतार लेंगे धागे को आगे लियाएंगे और यहां पर देखिए इस सभी पिंके फंद को बुन लिया है मैंने अब यहां से यलो कलर का एक और फंद हमारा बढ़ लगे लियान को और यहां से य यहां से यहां से यलो के फंद को यलो से बुनते हुए जाएंगे और यहां पर दाइक को क्रॉस करते हुए यह जो पिंक की बैग्रां चैèces जाफ गुल्नगे ल एक दाय से बार बढ़ है घृ चालर오 नहीं प उल्टा बुनेंगे तो इसी तरह से हमारी जालर बनते हुए जाएगी इसमें टोटल 14 फंदे हमें करने है जालर में और यह जो हमारी डिजाइन है देखिए एकी करते हुए यह लोग के फंदे नीचे की तरफ आएंगे और यहां पर तीन-तीन फंदे सेंटर से छूटते जालर में चालर में एक एक करते हुए यहां पर चछी फंदों को बढ़ा लिया और यहां पर टोटल में 14 सब्साइब 14 झथा चालर में हमारी स्ब्साइब एके करने घटा देते हैं यहां पर या जोचैन बन रही है यहां से हमारी बहों स्टार्थ है present significant देखिए, यह जाली वाला फंदा है, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, चौदा फंदे हैं, तो इसमें से हमने 6 फंदे बढ़ा है, स्टार्टिंग हमने 8 फंदों से के थी, तो बस उसी तरह से हमें यहाँ पर करना है यहाँ पर 6 फंदे जो हमने बढ़ा है, उनी 6 फंदों को हम यहाँ पर घटा देंगे, तो घटाने के लिए देखिए, हम क्या करेंगे, एक की बार में 2 फंदों को एक साथ बुनेंगे, यहाँ पर इस तरह से देखिए, और यह जो बुना हुआ फंदा है, वापस हम इस सला पांच, छे, देखिए यहां पर वापस से चेक करने के लिए गिन सकते हैं एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, यह देखिए हमारी सालर में 8 फंदे हो गए अब यहां से देखिए इन फंदों को हम इसी तरह से बुन लेंगे देखिए स्टाटी हमने आट फंदों से की थी तो यहां पर हमने आट फंदे अपनी जालर में ले लिए इसी तरह से देखिए हर बार जब 14 फंदे हमारी जालर में हो जाएंगे हम उसके फंदों को घटा दे चैनल के जाट के फंदर को बुंलिया हैं मैंने अब यहां पर आप से दो इस तरह से बूल लोंगी और यह एक यलो का जो फंदा है उसे भी मैं पिंक कलर से बुलनेंगे अब इसके बाद देखिए जो यलो के फंदे हैं हम उसे यलो से बुलनेंगे और इस बार भी हम पीन फंदे छोड़ देंगे इस तर से अमरे यहां पर अठ्रा फंदे छूड़ गए अब यहीं से हम सलई को पलेट लेंगे धागे को आगे ले आएंगे पहला फंदा बिना बुने ही उतार लेंगे अब यहां से देखिए यह जो यलो कलर के फंदे हैं इस यह यहां पर मैंने और प्रकें फंदे बुन लिया है अब इसके बाद जाल बूंदे बुनने हैं तो देखिए यह हमारी चेन वाडी डिजाइन इसए से में पता चलाएंगा कि आए से श्राट हो रही है तो देखिए जिस तरह से स्टार्टिंग में हमने आठ फंदे लिए तो यहां पर एक फंदा बढ़ जाएगा अब उसके बाद यहां पर देखिए दो चार छे छे फंद है रिने छे फंद को उल्टा बुनेंगे आट फंदों की जालर में हम इसी तरह से छे फंद को उल्टा बुनते हैं यह जो जालर है आप इसे कम भी कर सकते हैं और ज्यादा आपके उपर डिपेंड करता है अब देखिए यहां पर जाला में हमारा इक फंदा बढ़ गया तो आठ फंदों से नौ फंदों की जाला हो गई हमारी अब यहां से फिर से हम पहला फंदा है उसे बिना भूने ही उटा लेंगे दाइको आगे लेंगे और यहां पर पिंक कलर क चूट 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 चुट और हहां पर देखिर छा में नहीं घिना देखिए यह प прог टेखिए यह पर एक फंदां पंदों pole मैं टींटों में अधर ख्यूद हैं हमारे उसने चूट गया उसनाषए निया में चूट तो हमारे ते हम crazweekे पांदे इसमें हमारे 10 फंदे हो चुके तिन फंदे, लाइ और यहां पर साथ फंदे, हमारे बढ़े हैHigh के चार के एक छह化 नहीं पर घ्राध में से थेले को पींगे इन पमेवनों के बूलेंगे ग मैने देखिए, ज्रूरा को मुझ बूलेंगे हैँ बुन लेंगे तो यहां पर बढ़ गया और जाली भी पढ़ गया अब देखिए एक दो तीन चार पांच छे फंदों को हमें उल्टा बुनना है और यह जो एक फंदा यह बढ़ा हुए फंदा है तो यह बढ़े हुए फंदे को में इस तरह से सीधा बुनेंगे देखिए जि पिंक कलर के बढ़े हैं अब दूसरी करने से पहले यहां पर बैगराउंड की एक रू है यहां पर देखिए जो पैला फंदा यह बिला बुने उतार लेंगे दाय को आगे लेंगे अब यहां पर देखिए जो पिंक कलर के सभी फंदे उन्हें वी और यह बढ़े हम संब्सारे के सभी पए अब यहां बिला है यहां से जो यहलो के फंदे उतैंड कि मिरा से गी हैं फंद्मिक को यह थे यह तुक्त पाला के सभी ज से निटीन कंध़िये थे और लोके में यह बने पलड़े नहीं विल्लएंग देखिए पर यहां पर यह जो पहला कि रूह क अब यहां से देखिए इस रो में भी हमें इस तरह से पिंक अलगे फंदों को उल्टा-उल्टा बुनला है तो यह देखिए हैं अब आपको पता चले कि मैं जाले कहां से स्टाट हो रही है अब दिखिए पहला फंदा है उसे सीधा बुनेंगे देखिए इस तरह से दूसरे पर जाली डालेंगे दाय को आगे ले आएंगे इस तरह से देखिए उसके बाद देखिए एक दो तीन चार-पांच शे पंदों को उल्टा कुणेंगे और यहां पर देखिए यह दो विरू हमने अब हमने ने कंप्रीट कर लिए तवि तो यह दिखिए इस तरह से हमारी ए के विल्पंद में यहां ऐओं से कीया था यहां से नहीं है दर्फ निचे के तरफ लेके च जाएंगे और यहां उन्जे तरफ निचे off इसे में सब्सक्राइब हैं, इस सब्सक्राइब स्क्राइब का व्लिम् guys, और अगा का इक दैस्क्राइब हैए और एक व्लिम किम्या सातल सब्सक्क्राइब, यहां से दिखे हम यहां से अटाच करेंगे यहां पर यहां से तीन फंदे छोड़ देंगे और 21 फंदे हम ने यहां पर छोड़े थे तीन तीन करते हुए तो हम यहां से 21 फंदे काउंट करेंगे और यहीं से अपने यलो कलर को अटाच करेंगे तो यह भी एक तरीका है तो द एक भी दॐसे हुरत याई न hm पपनतरी एक त्युक्म है अन्युप भिछ में नहीं बोननी मजिकल निरुपिंगे इतार हो जुगत लिएक तुर्डव इस से ऊकर के ऊप प्लीप से नियुक्र कृता हो। यहां से ऐंद है उसे बन सब्सक्राइश हैंक आधया नियुक्त दस भुनने के बाद जळदर को बनाएंगे तो पेला फंद बन सिधा बुनेंगे दूसरे रखल्दर पर जली ढालेंगे अब यहां से एक ढूँरो हम भाण मove moos तो फ्रूसे से मैं आपको बताया है तो कि यहां पर फुर्श टा में तो एसके बड़न यह चिल एजो हमारी उन्लव को नर Okay क्यूं करस फंद है यह श्चे लिए टाली अल्टा बूनेंगा यह देखिए यह जो लास्ट पिंग का फंदा है बैग्राउंड का इसे अब हम यलो कलर से बुलेंगे तो इस तरह से एक स्टेप उपर चला जाएगा यह यलो कलर और यहां से बुनते हुए हम सेंटर पॉंड की तरफ जाएंगे और सेंटर में हम तीन फंदे छोड़ देंग देखिए तीन फंदे छोड़ दिये अब यह जो चैन वाली डिजाइन है यहां से हमारी जालत स्टार हो रही है तो पहले फंदे को सिधा बुलेंगे दूसरे फंदे पर जाले डालेंगे यहां पर जो भी बड़े हुए फंदे हैं उनको देखिए हम सिधा बुलेंगे और चैन पहले से इसे चैन फंदे हैं से फंदे हम सिधा बुलेंगे इस अक पर दोंते हुए जाला है से तन कम्पीट जाला में अब हम तhouse ऑग्हारव से ब्लेंगे कि दूटल यहां पर यॹ्लो कट़ने के से proch हंब कर देंके से क्षोड ऑँ पीछ हैं और फिल्य को बनेंगे लिशंट։ ऑपिंगर को जाली बांगे भाटल लानंग पर च। यहां पर मैंने सभी थानलेशन आपडल जहता हैं जाला पर 14 थानलेशन ї भाटलेशन यहां पर दूसरी आपउasser कम्प्रीट हो गई है यहाँ पर यह 2 फंदों को बुण दिया मैंने और फिर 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 फ ये देखिए ये जो लास पिंकलर का फणडा है इसे अब हम येलो कलर से बुलेंगे तो देखिए यहाँ पर हमारा एक येलो कलर का फणड और बढ़ गया अब 2017 साथ साथ आप जिस तरह से हमने हिम से बना संबॉ है यहां पर हमारे यह यह में पर दिखाती हुएए त्युमिशा मैं ज़? वनेगे बेंगे दूसरे पलशुपरrah बनेगे तो में दिखाती हुए प्राप्र ट्σεटि gez कप Newton बनेंगे और आखिर के च्छे फंदों को चोड़ लिया है और यहां पर साथ फंदे उसी के साथ बढ़ गए है तो टोटल यलो कोलर के 28 फंदे होगे जिस तरह समने इस कली के सार्टिंग में अठाइस फंदे लिये थे और यहां पर बैग्राउंड में सार्टिंग में जैसे बनाएंगे यहां से देखिए पहला फंदा बिन बुने उतार लेंगे धागे को आगे लेंगे और यहां से देखिए यह जितने भी पिंके फंदे हैं और यहां पर यह यह लो कलर के सभी फंदे इन सभी फंद को और यहां पर देखिए सेंटर में हमने यह एक फंदा पिछ अब यहां से देखिए दोर्मेट की सीधी साइड है और यहां पर सभी फंदे हैं वो पिंक कलर के हैं तो यहां पर देखिए उसे बिना बुने ही उतार लेंगे लागे को आगे लेंगे और यहां पर देखिए यह सभी फंदे हम पिंक कलर से बुनेंगे यह बैग्राउंड त के थार देखें यहां तक ऊसे हम सीधह बुरूएंगे और यहां पर इन अखिर के छे फंडों को उल्टा बुरूआएंगे । तो यहां पर चुक हुए और यहां पर 14 भूद जालर में हलेए तो सिस तरह से हम हर बार जालर की फंड को घटा देंगे यह देखे मैंने 6 फंडों को घटा लियी और 8 फंड हमारी घर्मिट के दहीं की लिया इस तरह से बनकर तयार हो गई है और इस तरह से दो कलियों के साथ यहां पर तीन जालर बनेगी डेखे सब्सक्राइब हम अपनी तीसरी कली को बनाना स्टार्ट करेंगे जो कि बिल्खुल इसी की तरह बनेगी इसी को वापस से रिपीट करेंगे तो देखिए आठफंदे जिसरा हमने पहली बार जालर में रिये थे उसी तरह से तो टोटल 11 फंदे हो जाएंगे अब यहां से देखिए अब हम यहां पर 28 फंदे यलो कलर से बुनेंगे बिल्कुल उसी तरह से बनाएंगे जिस तरह से हम इस कली को बनाया था और फिर उसी के सास हम अपनी जालर को भी बनाएंगे तो बस इसी तरह से इस सारी क straps करनें लेया कंप्लीक कर. ही तो मैं यहां पर इसPal भूंद को उतारूँ गैँ तो दिखिए यहा रकार बिन गबंच छहाओ अगर जाए कप वीडियो बनाई हुई है जो आपकी स्केरिन पर दिखाए दे रही है